नमस्कार दोस्तों, मैं पुनीत कुमार निगम उषा मेटल से रिसाइकलिंग BUSINESS कंसल्टेंट हूँ और रिसाइकलिंग इंडस्ट्री में कंसल्टेंसी प्रोवाइड करता हूँ। दोस्तों, मैं इस BUSINESS को खुद पंद्रह साल से कर रहा हूँ, जिसमें ट्रेडिंग करता हूँ, इंटरनेशनल डोमेस्टिक दोनों। और दोस्तों, इसमें कोई अगर मेरा दोस्त BUSINESS को स्टार्ट करना चाहता है या मेरी कोई हेल्प लेना चाहता है, जैसे कि डोमेस्टिक में स्टार्ट करना हो BUSINESS, इंटरनेशनल मार्केट से इंपोर्ट एक्सपोर्ट करना हो मेटल स्क्रैप में सिर्फ, तो उसमें मैं उसको स्टार्टिंग से लेके एंड तक स्टेप बाय स्टेप पूरी हेल्प करता हूँ। इसमें हमारा जो कंसल्टेंसी रहता है वो दस परसेंट थ्योरेटिकल होता है और नब्बे परसेंट प्रैक्टिकल होता है। हम ये कोशिश करते हैं जल्द से जल्द सामने वाले को सेल एंड परचेज करवाएं, क्योंकि हम बातों में कम और काम पे ज़्यादा विश्वास रखते हैं। जो भी मेरा दोस्त BUSINESS को स्टार्ट करना चाहता है और कंसल्टेंसी लेना चाहता है तो डिस्क्रिप्शन में कंप्लीट डिटेल मेरी दे रखी है, कंपनी प्रोफाइल है, प्लस व्हाट्सअप का नंबर स्क्रीन में आपको शो हो रहा होगा, आप व्हाट्सअप कीजिए, फ्री होते ही आपके मैसेज का रिप्लाई कर दूंगा। और दोस्तों, चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट करके जरूर बताइए वीडियो आपको कैसी लगी। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है कि हम किस प्रकार से पुरानी factory जो बंद हो जाती हैं, प्लस पुरानी गाड़ियाँ, ट्रक वगैरह जो रहते हैं, ये किस तरह से आप परचेज़ कर सकते हैं, पुरानी बिल्डिंग्स ये कैसे परचेज़ कर सकते हैं डेमोलिशन के लिए, प्लस आप इसमें किस प्रकार से आप पुरानी जो प्रॉपर्टीज़ होती है उसको कैसे ख़रीद सकते हो। ये सारी इन्फॉर्मेशन आज मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ कि आप इसको किस प्रकार से परचेज़ कर सकते हो और किन किन वेबसाइट से आप परचेज़ कर सकते हो ईजिली बिना किसी मीडिएटर के थ्रू। दोस्तों, ये वीडियो बनाने का कारण मेरा ये है क्योंकि मैं जब भी कोई वीडियो बनाता हूँ तो उसके पीछे कोई ना कोई कारण होता है। तो इसी प्रकार से इस पर भी एक कारण ये है कि कई लोग आजकल आप देख रहे हैं, अगर आप व्हाट्सएप पे जुड़े हुए हो काफ़ी ग्रुप्स के साथ, तो आप देखते होंगे कि उसमें कई लोग डालते हैं कि ये factory कटने को आई है, शुगर मिल आई है, पावर प्लांट आया हुआ है। ये factory डालते हैं व्हाट्सएप ग्रुप्स पे, बहुत सारी फ़ोटो वीडियो भी डाल देते हैं। तो इस पर जैसे कि सब फ्रॉड करने वाले लोग होते हैं, ये factory घुमाते हैं चारों तरफ। और इस बीच में हकीकत में जो पैसे वाले लोग होते हैं, जो रियल में इसको ख़रीदना चाहते हैं, वो इसमें टोकन देके फंस जाते हैं। तो इसका कारण यही है बनाने का मेरा वीडियो कि आप खुद भी कैसे ख़रीद सकते हो बिना किसी मीटर के थ्रू। अगर आपके पास पैसा है, आप ले सकते हो, तो आप डायरेक्ट ख़रीदो, किसी मीटर की ज़रूरत नहीं है ख़रीदने के लिए। और दोस्तों, यही चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप खरीद सकते हो, क्या प्रोसेस रहता है, ये पूरी इन्फॉर्मेशन आज मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो बने रहिए और जो स्कैमर और फ्रॉड करने वाले लोग होते हैं उससे बच के रहिए, कोई भी पैसा अपना इधर उधर मत दीजिए। स्कैम एक बार जब हो जाएगा आपके साथ या फ्रॉड हो जाएगा तो आप, आपको इस, ये BUSINESS करने का मन नहीं करेगा। जबकि ये BUSINESS बहुत अच्छा है, प्रॉफिटेबल भी अच्छा BUSINESS है, लेकिन कई लोग इस वजह से नहीं कर पाते कि इसमें फ्रॉड हो जाता है लोगों के साथ। तो दोस्तों, बैंक किस तरीके से नीलामी करती है और क्यों करती है, इसके पीछे भी कारण है, क्योंकि जब भी कोई बंदा कोई लोन लेता है, गाड़ी पे लोन लेता है या लोन के थ्रू गाड़ी उठाता है, factory अपनी खड़ी करता है और उस factory पे भी लोन उठा लेता है और बाद में वो जो पेमेंट है वो रीपेमेंट नहीं कर पाता है, वो लोन अपना नहीं चुका पाता है, तो बैंक क्या करती है, उसको उससे छीन कर पब्लिक डोमेन में डाल के उसकी नीलामी कर देती है। और ये सारा बिल्कुल ट्रांसपेरेंसी से होता है, लेकिन ट्रांसपेरेंसी के होने के कारण भी कुछ लोग इसमें कुछ पैसा मोटा कमाई करने की कोशिश करते हैं। किस प्रकार से कि बैंक के एजेंट बन जाते हैं कि भाई हम डील करा के आपको देंगे, आप बैंक में टोकन इतना देना है, यहाँ पे इतना देना है। तो उस चक्कर में क्या रहता है कि कई लोग का पैसा फंस जाता है। ऐसे मैं खुद जानता हूँ, ऐसे बहुत सारी डील्स हैं जो मुझे लोग भेजते हैं, लेकिन मैं टोटली उन्हें इग्नोर कर देता हूँ क्योंकि वो होनी ही नहीं है डील कभी। और दोस्तों डील ना होने के कारण भी होते हैं क्योंकि प्रॉपर इन्फॉर्मेशन लोगों को नहीं दे पाते हैं। जो लोग भी डील करा रहे होते हैं उन्हें खुद इन्फॉर्मेशन नहीं होती कि वो उसके पीछे क्या है। प्रॉपर्टी और ये सब खरीदने का एक बहुत अच्छा सिस्टम है, आप अगर आपको वो पता हो तो ही आप ख़रीद सकते हो। अगर आपको कोई चीज़ पता नहीं है तो आप कभी भी उस चीज़ को ख़रीदे ना, ना उस पर अपना पैसा लगाएं। पहले उसको समझ लो, किसी को ऐसे का साथ में ले लो जो काम को जानता हो, या फिर आपका कोई ऐसा मिलने वाला हो जो इस काम को करता है, वही आपको ये सारा काम प्रोसेस करा के देगा। या बैंक वाला आपके जान पहचान का है तो वो भी सारी आपकी हेल्प कर सकता है। जो इस प्रकार की प्रॉपर्टीज़ होती है, गाड़ियाँ होती हैं, उन्हें फोरक्लोज प्रॉपर्टी या व्हीकल्स भी कहते हैं, जो कि इसकी जो राइटफुल ओनर्स होते हैं वो बैंक ही होते हैं, क्योंकि बैंक ने वो जब्त करके उसकी नीलामी कर रहे हैं, तो बैंक ही उसका मेन मालिक होता है, तो वही उसके पास पूरे हंड्रेड परसेंट ओनरशिप होती है, चाहे वो कार हो, ट्रक हो, factory हो, कुछ भी हो, उसको अपना पैसा रिकवर करना है तो वो तो वो ऑक्शन करके रिकवर करती है। और दोस्तों इसमें एक चीज़ और अच्छी बात है कि ये मार्केट रेट में जो भी चीज़ आप खरीदते हो वो twenty to fifty percent less में आपको इजीली मिल जाएगा। बाय बिडिंग प्रोसेस आपको बहुत इजीली मिल जाएगा twenty to fifty percent off में। वो डिपेंड करता है बिडिंग आप किस रेट पे डाल रहे हो। अगर आपकी बिडिंग हाई रहेगी तो आपको मिल जाएगा। कभी कभार सारा सेटिंग के नीचे भी अंडर द टेबल भी सारे काम होते हैं, जो करने वाले होते हैं उन्हें सब पता रहता है कि इंडिया में क्या सब जुगाड़ का काम है, जिसकी जहाँ जितनी पहचान है वो उतना काम कर लेता है। ये रियलिटी है BUSINESS की। और दोस्तों ये वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगा कि कोई भी चीज़, ऐसी चीज़ ऑक्शन डालने से पहले आपको किन किन बातों का ख्याल रखना है। तो वीडियो पूरा देखिए और इसको समझिए, फिर उसके बाद इसमें बिडिंग कीजिए। जैसे बिडिंग प्रोसेस भी है, मैं बता रहा हूँ प्रॉफिट होता है, लेकिन प्रॉफिट को निकालना भी एक बहुत बड़ी कला होती है, ठीक है। वो ऐसा नहीं है कि आए आप कभी भी आपको जो अच्छी प्रॉपर्टी लग रही है और उठा ली और बाद में आप फंस गए। तो वो क्या क्या इसमें आपको समझना है वो मैं लास्ट में बताऊँगा आपको। और दोस्तों अगर आप इस पर एक बारी फंस गए, कोई गलत प्रॉपर्टी पे आपने बिडिंग करके माल उठा लिया, तो उसमें आपका जो बैंक का खास आदमी आपके साथ वाला हो या कोई इसमें कोई भी आपकी हेल्प नहीं कर सकता। जो आप पैसा लगा रहे हो वो आपकी ईएमडी चली जाएगी। समझ लो आपने पचास लाख रुपए लगा रखा है तो आपका पचास लाख की जो प्रॉपर्टी आपको परचेज़ करनी थी तो आपका जो पाँच लाख ईएमडी रहेगा वो चला जाएगा, तुरंत कट जाता है वो तो। ठीक है, और आप फिर आप बाद में देखने जा रहे हो कि वो है कि नहीं है, कैसी प्रॉपर्टी है, फिर बाद में आप इंक्वायरी कर रहे हो तो उसमें आपका पैसा हंड्रेड परसेंट फंसने का चांसेस है। तो पाँच लाख आप कभी भी निकाल नहीं पाओगे, क्योंकि आपने हाईएस्ट बिडिंग डाली है और आपको बिट लग गया है। तो करने से पहले टर्म्स एंड कंडीशन पढ़ना बहुत ज़रूरी है कि बैंक इसको कैसे बेच रहा है, क्या क्या टर्म्स एंड कंडीशंस है, किसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, ये सब आपको समझना है, उसके बाद इसमें बिडिंग करना है। सबसे पहले वेबसाइट है ऑक्शन टाइगर डॉट इन। दोस्तों, इस पर आप इजीली प्रॉपर्टीज़, पुरानी गाड़ी, पुरानी फैक्ट्रीज़ जो क्लोज़ हो चुकी है और जो नीलामी के थ्रू बेची जाती है, आप नॉर्मली गूगल पे डालेंगे तो भी आपको इजीली इसकी वेबसाइट मिल जाएगी। और इसमें आप सर्च भी करके दे सकते हैं बाई एंटर लोकेशन करके, एंटर एरिया, और प्लस इसमें आपका जो लोकल का एरिया है वहाँ से भी आराम से आप देख सकते हैं। और इसका जो बिडिंग प्रोसेस है वो भी बहुत इजी है, बस थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा क्या लेना है। अगर वो आप जानते हो आपको क्या लेना है और उसकी एक्चुअल वैल्यू क्या है, उसमें पैसा कैसे निकालना है, तो आप इसमें पैसा कमा सकते हो। सिर्फ आपको किसी के कहने पे नहीं करना है कि भाई उसमें चले जाओ उसमें अच्छा प्रॉफिट होगा। आपको एक्चुअल वो काम आता है तो इसमें हाथ डालिए आप। तो इसमें बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ हैं, आपको जो आपको ठीक लगे, चाहे पुरानी फैक्ट्रीज़ हो चाहे पुरानी गाड़ी हो, आराम से इसमें बिडिंग डाल के उठा सकते। जितना हाई बिट में आप उठाओगे तभी आपको ये माल मिलेगा। सेकंड वेबसाइट है बैंक ऑक्शन डॉट इन। दोस्तों, इसमें आपको पुरानी गाड़ियाँ नहीं मिलेंगी, इसमें टोटली आपको पुरानी फैक्ट्रीज़ जो क्लोज़ हो चुकी हैं और जो गवर्नमेंट की फैक्ट्रीज़ होती हैं वो भी इसमें आपको मिल जाएंगी, प्राइवेट फैक्ट्रीज़ हैं वो भी मिल जाएंगी, सारा चीज़ आपको इसमें मिलेगा। फैक्ट्री से और लैंड से रिलेटेड जितनी चीज़ें हैं वो आपको इसमें बहुत आसानी से मिल जाएगा। और इसमें भी सारी इन्फॉर्मेशन आपको पहले इसमें दी जाएगी, टेंडर की डिटेल्स होंगी, टेंडर को भरने से पहले टेंडर की जो टर्म्स एंड कंडीशंस हैं उसको आपको पढ़ना है। पढ़ने के बाद उसमें किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, बैंक की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी प्रॉपर्टी देते टाइम, वो सब आपको सब कुछ बैठ के पहले क्लियर करना पड़ेगा। जिस एरिया में पुरानी फैक्ट्री खरीद रहे हैं वहाँ वो किस ब्रांच के अंदर आता है, हेड ब्रांच है, लोकल ब्रांच है, दोनों जगह जाके पहले आपको सर्वे करना है। थर्ड वेबसाइट है फॉरक्लोजर इंडिया डॉट इन। दोस्तों, इसमें टोटली आपको जो एनपीए हो चुकी है फैक्ट्रीज़ वो मिलेंगी आपको, छोटी से लेके बड़ी, जिसमें आपका पाँच लाख से लेके मशीनरी और उसका पार्ट्स वगैरह ये भी आप इसे ले सकते हो। और प्लस आप इसमें जो पुरानी फैक्ट्रीज़ होती हैं जो सौ सौ करोड़ की होती है वो भी आप ले सकते हो। मतलब आप समझो कि इसमें पाँच लाख से लेके आप सौ, दो सौ करोड़, तीन सौ करोड़ तक की फैक्ट्रियाँ ले सकते हो। मतलब पाँच लाख में कोई फैक्ट्री तो आती नहीं है, लेकिन मशीनरी ज़रूर आती है। कई बार क्या होता है, बैंक सिर्फ मशीनरी मशीनरी बेच रही होती है, क्योंकि मशीनरी आप काट के ले जाओ, बाकी जो उसका पूरा रहेगा वो दूसरे को बिडिंग करके वो लैंड बेचा जाएगा। तो पहले फैक्ट्री के अंदर जो मटेरियल है उसकी बिडिंग होती है, फिर उसके बाद लैंड की होती है। ये बैंक पे डिपेंड करता है वो अलग बेच रही है कि साथ में बेच रही है। तो सब टर्म्स एंड कंडीशन पढ़ने के बाद ही सारा काम होता है इसमें। दोस्तों, नेक्स्ट है बैंक ई ऑक्शंस डॉट कॉम।
इसमें भी आप दोस्तों आराम से कोई भी प्रॉपर्टी जो डिसमेंटलिंग के लिए है, जो डेमोलिशन के लिए है, वो आप सर्च कर सकते हो। मेरा ये वीडियो में मैं सिर्फ स्क्रैप को मैंने फोकस कर रहा हुआ है। नॉर्मली आप पुरानी जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो पैसा नहीं पे करते हैं आप वो ले सकते हो, लेकिन मेरा जो इसमें जो मेरा टॉपिक है वो है स्क्रैप। स्क्रैप आप कैसे खरीद सकते हो, तो इन वेबसाइट के थ्रू आप स्क्रैप कैसे परचेस कर सकते हो, पुरानी फैक्ट्री कैसे परचेस कर सकते हो, ये मेरा टॉपिक है। ठीक है, लेने को तो आप प्रॉपर्टी भी ले सकते हो, उसमें से कोई इसमें इशू नहीं है, लेकिन मैं सिर्फ आपको एज ए स्क्रैप डीलर के हिसाब से सोचने की बात कर रहा हूँ कि आप अगर आप स्क्रैप में परचेस करोगे तो इसमें से कैसे वेबसाइट से अपनी मदद ले सकते हो। ठीक है, तो मेरा मेन फोकस इसी का है कि आप किस तरह से स्क्रैप परचेस कर सकते हैं इन वेबसाइटों से। तो बैंक ई ऑक्शंस के थ्रू आप टोटली आप पुरानी फैक्ट्रीज, जो छोटी छोटी फैक्ट्रीज होती हैं, जो लघु उद्योग जिन्हें कहते हैं, जो 10 से 20 लाख, 30 लाख, 40 लाख, 1 करोड़ तक की फैक्ट्री जो खोलते हैं लेकिन वो कर नहीं पाते, तो उनका भी ऑक्शंस इसके थ्रू होता है। ज़्यादातर इसकी बैंक के ई ऑक्शंस के थ्रू 1 करोड़ तक की जो फैक्ट्री लगती है, छोटी फैक्ट्री, कभी कभार उसमें एकदम अच्छा माल मिल जाता है, क्योंकि वो फैक्ट्री क्या होता है, लोग चालू तो कर लेते हैं, चला नहीं पाते, और बैंक उनका ऑक्शन आउट कर देती है जब वो लॉस में दिखाते हैं BUSINESS को। तो इसमें आपको अच्छा खासा जो मशीनरी है वो आपको नए के रूप में मिल जाता है, तो आप उसको सेकेंड हैंड बेच के ही पैसा कमा सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हर मशीनरी को काट के बेचे, वो नए के सेकेंड हैंड फॉर्म में बिकता है, उसमें भी अच्छा पैसा कमाया जाता है। जैसे एग्जांपल देखिए बताता हूँ, जैसे कि अगर आप कोई एल्युमिनियम इनगोट प्लांट डाल रहे हैं, अगर किसी ने पहले 1 करोड़ का पैसा लगा के लगाया होगा प्लांट, तो वो चला नहीं पाया होगा, लेकिन बैंक ने उसकी जब्त कर ली। अब आपको वो जो प्लांट है आपको 40 से 50 लाख में ईजिली मिल जाएगा। नॉर्मली मिलता है, मैंने कई बार काम करवाया लोगों का, तो मिल जाता है। चालू कंडीशन में प्लांट आपको 40 से 50 लाख में मिल जाएगा। अब अपना रन करते रहो उसको। और जो कई बार बैंक ऐसा भी करती है कि आपको लीज पे दे देती है। तो दोस्तों ये तो मैंने आपको बता दिया कि कौन-कौन सी वेबसाइटों से किस किस तरीके से आप माल खरीद सकते हो और कैसे बिडिंग करनी है। अब मैं आपको बताऊंगा लास्ट में कि इनको लेने से पहले आपको किन किन बातों का खास ख्याल रखना है। सबसे पहली बात दोस्तों, बैंक इसमें हर चीज़ नहीं बताती है, कई चीज़ों को छुपा ले जाती है ताकि सामने वाला गुमराह होकर पैसा लगा दे। और बैंक का एक बार पैसा आ गया, वो पैसा रिफंड कराना बहुत टेढ़ी खीर है। आप इसको इजीली रिफंड नहीं करा सकते हो, क्योंकि वो बैंक के ई ऑक्शंस के थ्रू है, फिर कोर्ट के थ्रू आपको जाना पड़ेगा। तो लेने से पहले 100 बार सोच लें, फिर इसमें कोई भी बिडिंग डालें। तो सबसे पहली चीज़ इसमें तो आपको देखना ये है कि जो भी प्रॉपर्टी आप ले रहे हो, चाहे वो फैक्ट्री हो चाहे वो गाड़ी हो, उस पर कोई भी किसी प्रकार का टैक्स की लाइबिलिटी नहीं होना चाहिए। जैसे कि लेबर की होती है, लेबर लेबर के जो पेमेंट होता है वो रहता है बकाया। कई बार फैक्ट्रियाँ काम तो करा लेती है, साल साल भर लेबर का पैसा नहीं देती है, तो लेबर का पैसा भी उसमें इंक्लूडिंग रहता है, बिजली विभाग का भी पैसा इंक्लूडिंग रहता है, जल निगम का भी पैसा रहता है। तो किसी डिपार्टमेंट का पैसा उधार नहीं होना चाहिए, नहीं तो लेने के बाद आप ही को पे करना पड़ेगा।
तो ये चीज़ आप पहले देख लें। उसके बाद कोई भी किसी प्रकार का पेंडिंग मेंटेनेंस जो सोसाइटी के लिए होता है कि कोई भी factory जब खुलती है पूरा एक सिस्टम बनाना पड़ता है सोसाइटी के लिए, जो वहाँ पे लोग वर्कर काम करते हैं, उसका भी किसी प्रकार का कोई पेंडिंग पेमेंट नहीं होना चाहिए, नहीं तो वो आपको भरना पड़ेगा। और लास्ट में दोस्तों एक चीज़ और बता दूं मैं आपको कि अगर आप factory परचेज़ करने जा रहे हैं तो आपको ये चीज़ ध्यान रखना है। कई बार क्या होता है, factory के अंदर जो माल दिखाया जाता है एक्चुअल में वो आपको नहीं देते हैं, वो कहने लगते हैं कि ये माल नहीं उठेगा, ये माल उठेगा, ठीक है। तो इन बात का भी खास ख्याल रखना है, टर्म्स एंड कंडीशन में सब लिखा होना चाहिए कि आप हमें पहले क्या-क्या देंगे और क्या-क्या आप हमें नहीं देंगे, ये भी चीज़ होनी चाहिए। प्लस आप जो factory देखने गए हो वहाँ पे आप डालने से पहले ये देख लो कि उसमें कॉपर कितना है, एल्युमिनियम कितना है, स्टेनलेस स्टील कितना है, आयरन कितना निकलेगा, इसका पूरा एक सर्वे कर लो। सर्वे करने के बाद एक एस्टीमेट लगा लो, फिर उसके अकॉर्डिंग अपना खर्चा काट के आगे बिडिंग कर दो। लेकिन कई लोग क्या होता है, सिर्फ खरीद लेते हैं और बाद में उसमें कॉपर नहीं निकलता, कहते हैं नुकसान हो गया है, एल्युमिनियम निकलता है तो नुकसान हो जाता है। ऐसी कई फैक्ट्रियां मैंने खुद काटी हैं जिसमें कॉपर की एक केबल नहीं निकली है, क्योंकि जब factory बंद होने वाली होती है तो पहले से सारा माल निकाल के गायब कर दिया जाता है, क्योंकि बैंक वाले से लेके इसमें जो भी factory के ओनर सब मिले होते हैं, उनको पता पहले चल जाता है कि factory मेरी बंद होने वाली है, तो जो मेन मेन माल होता है उसका ये खुद बेच के पैसा खा लेते हैं। उन्हें पता है factory बंद होनी, factory कहाँ ले जाओगे, तो क्या करते हैं उसके अंदर से कॉपर रहता है, एल्युमिनियम रहता है, स्टेनलेस स्टील रहता है, ये पहले ही उसको निकाल के चोरी करके बिकवा देते हैं। और फिर बैंक की जो प्रोजेक्ट रिपोर्ट होती है लेकिन उसमें सब कुछ रहता है। आप देखोगे कि इसमें देखो बैंक वालों ने लिखा है कि 300 टन निकलेगा, लेकिन वो कहते हैं as it is ways it is, मतलब जैसा है वैसा, उसमें हमारी कोई गारंटी नहीं। आपने देखा, बिडिंग किया, आप उनसे बोलोगे इसमें कुछ नहीं निकल रहा, तो भाई साहब आपने पहले सर्वे किया ना, आपने सर्वे तो हमने दिखाया ना आपको, बैंक वाले तो ये कहते हैं। तो इन सब बातों का खास ख्याल रखना है काम करने से पहले, ये प्रिकॉशंस रखना है। और भी बहुत सारी लंबी, ये बहुत लंबा टॉपिक है, मैं इसको आठ दस मिनट में कंप्लीट नहीं कर पाऊंगा, इसके लिए मैं डेडिकेटेड अलग वीडियो बनाऊंगा, तो उसमें आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे दूंगा कि factory खरीदने से पहले आपको किन बात का ध्यान रखना है, factory कैसे काटी जाती है और किस प्रकार से मेटल्स को रिकवर करके प्रॉफिटेबल में कन्वर्ट किया जाता है। I think दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी और आपको जो इन्फॉर्मेशन चाहिए वो आपको मिली होगी। और दोस्तों कोई भी मेरा दोस्त अगर metal scrap business start करना चाहता है या इंपोर्ट एक्सपोर्ट करना चाहता है तो आप व्हाट्सएप कीजिए। आप व्हाट्सएप करेंगे तो मैं आपको अपना कैटलॉग भेज दूंगा, उसमें से आप मेरी सर्विस जो भी आपको चाहिए चूज़ करके आप मुझे बता देना, मैं आपको वो सर्विस प्रोवाइड कर दूंगा। और दोस्तों एक चीज़ और लास्ट बता दूं कि जो भी मेरी सर्विस होती है सारी पेड होती हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट मेरी कोई भी सर्विस नहीं है। सिर्फ यूट्यूब चैनल पर ही मैं जो वीडियो डालता हूँ वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप उसको देखिए। कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप वीडियो पे कमेंट करके बोल दीजिए, मैं उस पर आपको पूरा इन्फॉर्मेशन दे दूँगा। लेकिन दोस्तों मैं पर्सनली जो टाइम देता हूँ वो मेरा पेड सर्विस होता है, तो ये चीज़ आप समझ लीजिए। फ्री आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज या कंसल्टेंसी के लिए अप्रोच कीजिए। और दोस्तों, मैं कोई भी झूठे वादे नहीं करता हूँ कि आपको ऐसा करवा दूंगा वैसा करवा दूंगा। जो भी होगा नेचुरली आपको भी समझ में आएगी तो हम आगे बढ़ेंगे, नहीं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और दोस्तों, चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट करके जरूर बताइए वीडियो आपकी कैसी लगी। धन्यवाद दोस्तों अपना कीमती समय देने के लिए। नमस्कार।